cbse world में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, एक्सरसाइज 1.1। उससे पहले अगर आपने कॉन्सेप्ट वाली वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर जो आई बटन बनकर आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो उस वीडियो में चले जाएंगे। वहां मैंने पूरे बताया है कि यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम क्या है, कैसे हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, प्रूविंग वाले क्वेश्चन किस तरह से करेंगे, वहां से जाकर देख सकते हैं। तो इस वीडियो में एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है use Euclid's division algorithm to find the HCF of one. पहला क्वेश्चन है, इसमें पहला पार्ट है 135 एंड 225। और एक और बात, इस maths की प्लेलिस्ट भी बनी हुई है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब जाएंगे नीचे डिटेल में तो वहां आपको सारे subjects का लिंक दिया हुआ है। वहां maths वाले पे क्लिक करेंगे तो आपको सारी जितनी maths की, चाहे एक्सरसाइज की हो या कॉन्सेप्ट की हो, वो सारी वीडियो आपको वहां मिल जाएगी, वहां से जाकर देख सकते हैं। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं 135 और 225 का एचसीएफ निकालना। अगर आपने कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देखी होगी तो वहां मैंने स्टेप बाय स्टेप किया था। इस पहले क्वेश्चन को भी हम जिस तरह से एग्जाम में लिखेंगे उस तरह से हम करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं कैसे एग्जाम में लिखेंगे हम। Since 225 is greater than 135, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो बड़ा नंबर होता है उसको a मान लेते हैं। यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम क्या होता है, ये आपका a is equal to B Q plus R होता है, ठीक है। तो बड़े वाले नंबर को a और छोटे वाले नंबर को b, तो यहां ये हो गया 225 is greater than 135। Applying Euclid's division lemma we get, हमें क्या मिलेगा, 225 a हमने माना है और 135। अब इसको साइड में इस तरह से हम डिवाइड कर लेंगे, इस तरह से आपको पेपर में लिखना है, ठीक है। 225 और 135 ये बाहर हो गया, कितने टाइम्स जाएगा, वन टाइम्स जाएगा, 135 आ जाएगा, इसको माइनस करेंगे आपका बच जाएगा 90। ओके, तो क्वोशेंट आपका 1 हो गया, रिमाइंडर आपका 90 हो गया। अब इस जो डिवाइजर आया है 135 और रिमाइंडर, इसके बीच में यूक्लिड्स डिवीजन लेमा लगाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं आया और इस प्रोसेस को हम करते रहेंगे जब तक रिमाइंडर जीरो ना आए। तो हम लिखेंगे since remainder 90 not equal to 0, चूंकि रिमाइंडर 90 है जो कि 0 के बराबर नहीं है, we apply division lemma to 135 and 90। तो 135 और 90 में अप्लाई कर देंगे। ये इसको आप ऐसे ब्रैकेट में बंद कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि लगे कि हाँ हमने साइड में शो किया है। तो 135 ये इधर हो गया और 90 हमने यहाँ लिख लिया। फिर से हम यहाँ साइड में कर लेंगे 135 और ये 90 हो गया।
इस बार भी वन टाइम्स जाएगा, वरना वन एट्टी हो जाएगा, टू टाइम्स करेंगे तो नाइन्टी माइनस कर देंगे, फोर्टी फाइव आपका ये आ जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन वन था हमारा, रिमाइंडर फोर्टी फाइव बचा। अब इस जो डिवाइजर आया है नाइन्टी और फोर्टी फाइव में अप्लाई करेंगे, क्योंकि अभी भी रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं हुआ, तो एक बार फिर से हम करेंगे। इसको यहां से ऐसे लगा सकते हैं because ऐसा, इसलिए ठीक है, ब्रैकेट में बंद कर देना। फिर वही लिखेंगे हम, Since remainder 45 not equal to 0, we apply division lemma to 90 and 45. तो अब 90 इधर लिख लिया हमने, 45। तो अब अगर हम करेंगे 90 को 45 से डिवाइड, तो आप देखेंगे टू टाइम्स जाएगा, 90 आ जाएगा, रिमाइंडर 0 हो जाएगा। ओके, ब्रैकेट में इधर बंद कर दिया हमने, तो टू टाइम्स गया, रिमाइंडर अब आपका जीरो आ गया। तो जैसे ही जीरो आएगा वैसे ही प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा। तो हम कैसे लिखेंगे एग्जाम में, the remainder now become zero, so our procedure stop. तो रिमाइंडर जीरो हो गया, इसलिए अब हमारा प्रोसीजर स्टॉप हो जाएगा। Since divisor at this stage is 45, the HCF of 225 and 135 is 45. तो यही 45 आपका आंसर हो गया। तो आपने देख लिया कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे हमको लिखना है। अब दूसरा क्वेश्चन करेंगे, हम डायरेक्ट करेंगे और आप वीडियो पॉज करके इसको अपने से खुद सॉल्व करिए। ठीक है, अब मैं डायरेक्ट कर देता हूं, स्टेप वाइज आपने समझ लिया कि कैसे कैसे स्टेप करना है। तो वही लगाएंगे, यूक्लिड्स डिवीजन लेमा हम लगाएंगे, three eight two two zero equals one ninety six. अब साइड में यहाँ हम डिवाइड कर लेंगे, ठीक है, थ्री एट टू टू जीरो और ये रहा आपका वन नाइन्टी सिक्स। तो कितने टाइम जाएगा, डबल कर देंगे तो चार सौ करीब पहुंच जाएगा, तो हम वन टाइम्स जाएगा और ये वन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। माइनस करेंगे तो ये सिक्स होगा यहाँ और ये एट होगा और ये वन होगा, इधर से टू उतार लेंगे हम। अब कितने टाइम्स जाएगा, अब देखें कि इसको अगर हम टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन नाइन सिक्स जीरो हो जाएगा, एक कम, नाइन टाइम्स हम जाकर देखते हैं तो नाइन से मल्टी नाइन टाइम्स से करेंगे तो हमारा आएगा वन सेवन सिक्स फोर। अब माइनस करेंगे तो नाइन एट और ये ऊपर वाला जीरो उतार लिया हमने, और ये अब फाइव टाइम्स जाएगा और फाइव टाइम्स जाएगा तो नाइन एट्टी हो जाएगा, माइनस करेंगे जीरो, तो अगर इसे हम वन नाइन्टी फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो जीरो आएगा, ये रिमाइंडर। तो बस जैसे ही जीरो आ गया प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा हमारा। अब एच सी एफ हमारा क्या हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स। तो बस इतना ही था, ठीक है। अक्सर होता है कि पहले स्टेप पे ही जीरो आ जाए तो सोचते हैं यार कहीं गलत तो नहीं कर दिया, ऐसा हो सकता है पहले स्टेप पे ही आपका जीरो आ सकता है, ठीक है, कोई ऐसी प्रॉब्लम की बात नहीं है।
तो अब इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। आप वीडियो पॉज करके इसको क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और कोशिश करिए कि जैसे एग्जाम में लिखना है उसी प्रोसेस के हिसाब से लिखिए, तो एक फ्लो बना रहता है, वरना एग्जाम के टाइम हम प्रैक्टिस तो करे होते हैं ऐसे ही डायरेक्ट करने की, और एग्जाम के टाइम फिर हमसे गलती हो जाती है। ओके, तो मैं सॉल्व करता हूँ। 867 है गया, 255 हो गया, और यहाँ फिर हम डिवाइड करके देख लेते हैं साइड में। ऐसे साइड में आपको लिखते रहना है, ठीक है, अगर लिख देंगे तो अच्छी बात है। तो ये आपका 3 टाइम्स जाएगा तो आएगा 765। ओके, माइनस करेंगे 102 होगा, तो यानी क्वोशेंट आपका 3 है, रिमाइंडर आपका 102 बच रहा है, ठीक है। तो अब इसमें और इसमें अप्लाई करेंगे, 255 इक्वल्स 102। अब कितने टाइम्स जाएगा, ये 2 टाइम्स जाएगा, 204 हो जाएगा, और कितना फिर बच जाएगा, अ, 51, ठीक है। इसको साइड में करके दिखा सकते हैं। अब फिर से हम 102 और 51 में अप्लाई करेंगे, इसमें और इसमें, ठीक है। तो 102 हमने कर लिया, 51, अब देख रहे हैं सीधे सीधे 2 टाइम्स हम कर देंगे तो 102 हो जाएगा और रिमाइंडर यहाँ 0। जैसे 0 हो गया प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा, एचसीएफ हमारा 51 आ जाएगा। ओके, अब एक तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, आपको इसी में आगे जोड़ सकता है, क्या ध्यान से सुनिएगा कि if HCF of 867 and 255 is expressed in the form of, इसको इस फॉर्म में एक्सप्रेस करें किस तरह से, फॉर एग्जांपल ऐसे दे देगा 10n minus forty nine, इस तरह से हम इसके एचसीएफ को लिख सकते हैं। तो बताइए n की वैल्यू क्या होगी। तो कुछ नहीं करना है, एचसीएफ आपको निकला हुआ 51, बस 51 को हम इक्वल कर देंगे 10n minus forty nine से, क्योंकि कह रहा है कि एचसीएफ को इस तरह लिख सकते हैं। अब इसके n की वैल्यू निकालने में कुछ नहीं है, इसको इधर ले गए, कितना हो जाएगा 10n आपका बराबर 100 हो जाएगा और n की वैल्यू 10 आ जाएगी। तो ठीक है, इस तरह क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैं बता रहा हूं, 2019 में आया है क्वेश्चन, ये देख सकते हैं 2019 के पेपर में ये क्वेश्चन है और इसके अंदर पूछा हुआ है if HCF of 65 and one seven, uh, 117 is express in the form of 65n minus 117 then find the value of n। तो ये cbse की तरफ से टॉपर्स की जो आंसर शीट है वो दी गई है, उसके अंदर देखिए इस, अ, टॉपर ने किस तरह से लिखा है, using Euclid division lemma state that, जिसके अंदर ये कहा गया है कि a is equal to B Q plus R, जहां आर 0 से बड़ा या बराबर है और बी से कम है। We can find the HCF of 65 and 117। तो देखिए इसने डायरेक्ट कर दिया है, तो ठीक है, इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कितना प्रोसेस लिखे, क्या स्टेप लिखे, बस आपको बताना है, थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है कि हम कर क्या रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि सीधे 117 से शुरू कर दिया, एचसीएफ निकाल दिया। तो देखिए स्टेटमेंट थोड़ा सा लिखा है इसके अंदर।
और यहाँ साइड में भी नहीं दिखाया कि मैंने डिवाइड किया है, आप दिखा देंगे तो बेहतर है, टाइम पे डिपेंड करता है, टाइम है तो ठीक है, नहीं तो इस तरह भी चल जाएगा। ठीक है, तीनों स्टेप ऐसे इसने लिख दिया है और फिर लिखा है therefore HCF of 65 and 117 is 13, और वही तरह देखिए इक्वेशन को सॉल्व करके एन की वैल्यू पुट कर दिया और दिखा दिया एन की वैल्यू 2 आ रही है। ठीक है, तो ये टॉपर्स की आंसर शीट है। एक्सरसाइज का second question, show that any positive odd integer is of the form six q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री और six q plus five where q is some integer. तो मैं इसे अपने तरीके से करूंगा, मैंने कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में बताया है किस तरह से करेंगे। बुक वाली लैंग्वेज थोड़ी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, इस तरह जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसा लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, एग्जाम में नंबर कटेगा तो नहीं, ऐसा कोई नंबर नहीं काट सकता। ठीक है, तो मैं स्टार्ट करता हूँ। तो क्या लिखेंगे, पॉजिटिव ऑड इंटीजर्स। तो पॉजिटिव ऑड इंटीजर्स क्या हो सकते हैं, 1 से स्टार्ट होगा, ऑड निकालना है तो 1 3 5 7 9, ठीक है, ऐसे चलता जाएगा आगे। तो अब यूक्लिड्स डिवीजन लेमा हम लगाएंगे। Applying Euclid's division lemma to odd integers and 6 1 by 1। तो भैया जो हमको लाना होगा ना, देखो ये सीधे सीधे दिया हुआ है कि यानी b की वैल्यू हम 6 रखेंगे, ठीक है, b q plus r होता है तो q हमको दिख रहा है, तो यानी जो होगा 6 है 7 8 जो भी यहाँ लिखा होगा वही आपको यहाँ लिख देना है। ठीक है, तो लेमा किसमें लगाएंगे, ऑड इंटीजर्स में और 6 में, एक के बाद एक, एक बार 1 में लगाएंगे, 3 5 7 इस तरह 9 करते हुए। तो चलिए लिख लेते हैं यूक्लिड्स डिवीजन लेमा क्या है, a is equal to B Q plus R. तो 1 में लगाते हैं, बी हमने हमेशा मान के चले हैं कि 6 ही लेना है हमको, साइड में कर लेते हैं, ठीक है, 1 अंदर लिया, 6 0 टाइम्स जाएगा, 0 होगा, 1 रिमाइंडर बचेगा, यानी ये 0 टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर आपका 1 बचेगा। ठीक है, अगले में हमने 3 ले लिया और फिर यहाँ 6 लेंगे। अब देखिए इसको ऐसे आपको ब्रैकेट के अंदर बंद कर देना है। ठीक है, ये अच्छे तरीका है दिखाने का कि आप किस तरह से सॉल्व कर रहे हो। तो यहाँ 3 लिख लिया, यहाँ 6 लिख लिया, अभी भी ये 0 टाइम्स जाएगा और ये 0 और रिमाइंडर 3 बचेगा। ओके, तो हमने लिख लिया 0, अब की रिमाइंडर 3 बच गया। फिर 5 का देख लेंगे इसी तरह से 6 और ये साइड में, तो इसको ध्यान रखिएगा जहां पर ये आप सॉल्व कर रहे हैं इसके नीचे से आपको शुरू करना है। ठीक है, मेरे पास थोड़ा स्पेस नहीं है, वरना यहाँ जो ब्रैकेट ये खत्म हो रहा है उसके नीचे से यहाँ से आप 5 को लिखेंगे तो लगेगा, वरना लगेगा ये 5 के सामने ही लिखा हुआ है। ठीक है, जिसका डिवीजन यहाँ दिखा रहे हैं आप वो इस इक्वेशन के सामने ही होना चाहिए उसकी। तो ये 5 अंदर हो गया, 6 हो गया और अभी भी 0 टाइम्स जाएगा, फिर 0 और 5 रिमाइंडर बच गया। ठीक है, ये 0 प्लस 5।
इसी तरह सेवन का निकालेंगे और साइड में आप शो करते रहेंगे, ठीक है। मैं डायरेक्ट कर देता हूं। इस बार वन टाइम्स जाएगा, सिक्स वन सिक्स और रिमाइंडर वन बचेगा। नाइन का करेंगे आप तो सिक्स वन और नाइन माइनस सिक्स क्या होगा, थ्री रिमाइंडर बचेगा। और eleven equals six into one plus five remainder. अब इतना आपको दिखा देना है साइड में डिवाइड करते हुए, ठीक है। अब आप लिखेंगे सिमिलरली, फिर आपको आगे सॉल्व नहीं करना है, बस आपको डायरेक्ट लिखते जाना है। Thirteen equals six into two plus one, उसके नीचे फिफ्टीन का लिख देंगे, फिर सेवनटीन का लिख देंगे। उसके बाद आप देखिए यहां आपको क्या दिख रहा है, देख रहे हैं एक बार वन आ रहा है, फिर थ्री आ रहा है, फिर फाइव आ रहा है, फिर वन आ रहा है, थ्री आ रहा है, फाइव आ रहा है, फिर इस तरह से वन थ्री फाइव आएगा। यानी ये वन थ्री फाइव ही रिपीट करता जा रहा है। और बी हमने सिक्स मान लिया हुआ है और क्यू की वैल्यू चेंज होती जाएगी, जितना आगे चलते जाएंगे क्यू की वैल्यू चेंज होती चली जाएगी। लेकिन आर देखिए वही तीन में से घूम रहा है, वन थ्री या फाइव आ रहा है। तो हम यही चीज स्टेटमेंट में लिख देंगे। Here we see b is equal to six, तो b की वैल्यू सिक्स हम लेके चले हैं हमेशा, और r की वैल्यू क्या है, या तो वन आ रही है, या थ्री आ रही है, या फाइव आ रही है। तो पुटिंग वैल्यू क्या हो जाएगा, a is equal to या तो सिक्स क्यू प्लस वन और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू प्लस फाइव। तो बस कह सकते हैं, so we can say that, फिर यही क्वेश्चन में से कॉपी कर देना, any positive odd integer is of the form six q plus one इतना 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 वेयर क्यू is some integer. तो ठीक है, इस तरह से हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। अब ये इस, इस जैसा क्वेश्चन हमने किया हुआ है कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में, काजू बर्फी वाला। अब ये आर्मी एक क्वेश्चन है थर्ड वाला, an army contingent of six one six members. तो आर्मी का एक ग्रुप है, उसके अंदर 616 मेंबर्स हैं, is to march behind an army band of 32 member in a parade. एक परेड हो रही है, उसके अंदर आर्मी के 616 मेंबर्स हैं जो पीछे चल रहे हैं और आगे उनके बैंड चल रहा है। अब ये बैंड क्या है, डीजे वाला बैंड, हाँ भैया वही वाला बैंड होता है ना, ये देखो ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट लेके लोग चल रहे हैं ना, ये आगे यही होता है आर्मी के बैंड, हर देश की आर्मी में होता है, कोई ढोल बजाते हुए चलता है, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट लेके चलते हैं। तो ये अपने इंडिया का है। इस तरह से आप देखते हो परेड वगैरह में क्या होता है, आगे बैंड चलता होता है और पीछे फौज चलती होती है, आर्मी चलती होती है। तो वही चीज यहाँ कह रहा है, ठीक है। बैंड वाले 32 मेंबर हैं और 616 मेंबर आपके आर्मी कंटिजेंट के हैं।
और कह रहा है the two group are to be march in the same number of column, यानी जो कॉलम्स बनेंगे वो सेम होने चाहिए। आप परेड में भी देखियो, जो लाइन लगी होती है कॉलम फॉर एग्जांपल 4 5 7 जितने भी कॉलम होते हैं वो बराबर होते हैं। ऐसा नहीं हो कि बैंड वालों का कॉलम ढेर सारा है और आर्मी कम में चल रही है। वो जो पूरी एक लाइन चलती है वो, वो सेम रहती है दोनों में, ठीक है। तो इसको डायग्राम से हम देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल बैंड वाले हैं ऐसे चल रहे हैं, ये एक, उसके पीछे दूसरा, फिर तीसरा, इसी तरह चलता रहेगा, ठीक है। तो ये पूरा एक कॉलम हो गया आपका, ठीक है, एक कॉलम। इसी तरह दूसरी लाइन होगी, यानी दूसरा कॉलम होगा, ऐसे खड़े होंगे, कुछ और उसके पीछे होंगे, कितने होंगे ये हमको नहीं पता, यही सब हमको निकालना है। फिर ऐसे यहाँ निकाल सकते हैं, इसके नीचे होंगे और इसके आगे भी हो-, होंगे, ठीक है। तो ये तो आपके बैंड वाले हो गए हैं, बाजे गाजे वाले हो गए। अब उनके पीछे आर्मी कंटिंजेंट है, ठीक है, उसमें भी कुछ लोग लगे होंगे, ठीक है। अब ये जो लाइन में लग रहे हैं, यानी इस लाइन में, इसमें कम ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो नंबर ऑफ कॉलम्स होंगे वो सेम होने चाहिए। यानी अभी दिखाता हूं मैं, ऐसे से लगे होंगे यहां और ये आगे तक होंगे इस तरह से, ठीक है। तो ये जो कॉलम होगा, जैसे ये 1 और ये 2, ये 3, इस तरह से एन कॉलम्स फॉर एग्जांपल आगे चलकर एन कॉलम्स होंगे। वही एन कॉलम्स यहां पर भी होने चाहिए, 1 2 3, इस तरह करके एन कॉलम्स, तभी तो देखने में अच्छा लगेगा, वरना इधर निकल आए और आगे चल रहे हैं, कितना खराब लगेगा। तो ये जो होगा ये एन होगा आपके, ठीक है, जो कॉलम्स है वो एन है, चाहे बैंड का ले लें चाहे आर्मी कंटिजेंट का ले लें। और इसमें मान लें हम कोई एक्स लोग होंगे, यानी एक कॉलम के अंदर कितने एलिमेंट होंगे ये हमसे प्रॉब्लम नहीं है, इसका क्वेश्चन में नहीं दिया, ठीक है, कितने भी हो सकते हैं। तो ये एक्स होंगे मान लें, और ये जो होगा एक कॉलम के अंदर मान लो वाई होंगे, ठीक है, लेकिन numbers of column N same होंगे। तो हम यहां लिखेंगे, जब एग्जाम में लिखेंगे किस तरह से लिखेंगे, let total number of column be N. तो टोटल नंबर ऑफ कॉलम को हम एन मान लेते हैं। तो maximum number of columns equal HCF of 616 and 32। तो ठीक है, ये आपको डायग्राम साइड में दिखा देना है, अच्छा लगेगा, एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है। अब ऐसा इसलिए because हम 32 को क्या लिख सकते हैं, ये बैंड वाले 32 हैं, यानी अगर एन और एक्स को मल्टीप्लाई कर दें तो टोटल नंबर ऑफ बैंड में जितने लोग हैं वो आ जाएंगे। तो बैंड में कितने हैं, 32 हैं, तो हम एन मल्टीप्लाई बाई एक्स कर लेंगे। इसी तरह 616 को हम क्या कर सकते हैं, एन मल्टीप्लाई बाई वाई। तो हमें एक्स वाई नहीं निकालना, हमें क्या निकालना है, एच सी एफ कैसे निकालेंगे, ये देखो एन यहां पर भी है, एन यहां पर भी है, यानी एन को हमने निकाल लिया तो यही एच सी एफ बन जाएगा। अब यहां लिख सकते हैं where X is number of band member in each column.
and Y be the number of army contingent member in each column. ठीक है, X जो है बैंड, अ, मेंबर है हर कॉलम के अंदर और Y जो है वो नंबर ऑफ आर्मी कंटिजेंट है उस कॉलम के अंदर। तो बस यूक्लिड्स डिवीजन लेमा हम यूज करेंगे, using Euclid's division lemma to 616 and 32 we get. क्या मिलेगा, वही लगा दो, a is equal to B Q plus R. A हमारा बड़ा वाला होगा 616 is equal to 32। Side में यहाँ डिवाइड करके दिखा दो, ब्रैकेट के अंदर दिखाना कि हाँ अलग से कर रहे हैं हम। 616 32 बाहर, तो ये सॉल्व कर सकते हैं आप। 19 टाइम्स जाएगा और ये पहले 1 टाइम्स जाएगा, 32 हो जाएगा, यहाँ से फिर 296 बचेगा, फिर 9 टाइम्स जाएगा 288, इस तरह से करीब 8 रिमाइंडर बचेगा। तो ठीक है, 32 और 19 मल्टीप्लाई कर लिया हमने और रिमाइंडर हमारा 8 बच गया। अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं हुआ, तो फिर से एक बार अप्लाई करेंगे, फिर से लिख देंगे यूजिंग यूक्लिड्स डिवीजन लेमा 2। अब की 38 और सॉरी 32 और 8 के बीच में लगाएंगे। ठीक है, तो आप स्टेटमेंट लिख देना, मैं डायरेक्ट यहां लिख देता हूं 32 is equal to 8 into 3 plus 0। R अब 0 आ गया, आप पूरा लिख देना remainder equals to 0। Hence the HCF of 616 and 32 is 8. Therefore, maximum number of column in which they can march is 8. Okay, तो ये यहाँ आप पूरा लिखिएगा, ठीक है, MX नहीं लिखना है, मैक्सिमम और NUMBER पूरा नंबर लिखना है, ठीक है, मैंने शॉर्ट में लिखा है। अब फोर्थ क्वेश्चन है, use Euclid's division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form 3m और 3m plus 1 for some integer m। तो कैसे करेंगे, let a be any positive integer and b is 3, तो b को 3 मान लेते हैं, a कोई पॉजिटिव इंटीजर हो गया। Then by Euclid's division algorithm, algorithm लिख सकते हैं, लेमा लिख सकते हैं, इतना कोई चक्कर आप में नहीं है, ठीक है, इतना कोई बारीकी से नहीं देखेगा क्या लिखा है, हालांकि थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में, मैंने कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में बताया है क्या है। तो चलिए लगा देते हैं, is equal to 3 माना है हमने, थ्री क्यू प्लस आर हो जाएगा। अब चूंकि हमको दूसरी चीज प्रूव करनी है इसलिए हम इसको डिटेल में नहीं जाएंगे कि ये थ्री क्यू आर कैसे लिखेगा। ओके, तो आर कहां से कहां तक हो सकता है, आर की वैल्यू 0 से बड़ी या बराबर हो सकती है, लेकिन 3 से ये कम रहेगी। सो आर की वैल्यू क्या हो सकती है, आर इक्वल्स टू या तो 0 हो सकता है, ठीक है, 1 हो सकता है, 2 3 नहीं हो सकता है, 3 से कम होना चाहिए। अब वैल्यू पुट करेंगे, now Putting value of r. अच्छा, एक और चीज बताना है कि आपके जो एक्सरसाइज एग्जाम्पल दिया हुआ है, सॉरी एक्सरसाइज जो दी हुई है उसके अंदर जो क्वेश्चन है उसमें हिंट भी दिया हुआ है, ठीक है। उसके अंदर ये कहा है कि आप x को कोई पॉजिटिव इंटीजर मान के चलिए, यानी a की जगह x लिखना है, लेकिन जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है वहां आपको हिंट नहीं दिया होगा, ठीक है। तो आप a कुछ भी मान सकते हो, O A X Y Z कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। अगर आपको दिया है कि हाँ इसको x मान के चलना है तब आप x लिखेंगे, वरना a ही हर जगह लेके चलो, वो सबसे आसान है, ठीक है। तो हमने यहाँ a इसीलिए लिखा है। बाकी अगर आपको हिंट दिया हुआ है नीचे तो आपको x लेना है क्योंकि वहां x मेंशन है, लेकिन एग्जाम में हिंट नहीं दिया था। जो पहले क्वेश्चन आया, ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, तो वहां हिंट वगैरह नहीं दिया, तो आप a लेके चलना। तो r की वैल्यू पुट कर देंगे, a is equal to आपका क्या हो जाएगा, थ्री क्यू हो जाएगा। थ्री क्यू कब होगा, जब r की वैल्यू जीरो होगी। For r equals to zero, r zero हो जाएगा तो देखो यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो रख देंगे, थ्री क्यू बचेगा। इसी तरह r a की value three q plus one हो जाएगा जब r की वैल्यू वन होगी, ठीक है। यहाँ लिख देना ब्रैकेट में आपको पूरा लिखना है, for r equals to one. A की वैल्यू थ्री क्यू प्लस टू हो जाएगी जब r आपका टू हो जाएगा। ओके, तो अब इसका स्क्वायर करना है। ये जो तीनों वैल्यू ए की आई है, ये वाली, ये वाली, ये वाली, सबको स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अगले पेज पे करता हूं मैं। Now squaring above we get, हमें क्या मिलेगा, इस ए का स्क्वायर करेंगे तो ए क्या था पहले वाले में, थ्री क्यू, इसका स्क्वायर करना है। अब ये क्या हो जाएगा, नाइन क्यू स्क्वायर। इसको अब देखिए क्वेश्चन के हिसाब से हमको चीजों को एडजस्ट करना है। क्वेश्चन में दिया है थ्री एम, यानी थ्री बाहर ले लो और एम बना देंगे, क्योंकि एम कोई भी इंटीजर हो सकता है, एम की वैल्यू कांस्टेंट नहीं है कि जो यहाँ हो वो यहीं पर भी हो, एम की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, अलग हो सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो थ्री हम बाहर ले लेंगे तो हमारा इस तरह से बन जाएगा। तो हमें देखना है, कोई जुगाड़ लगाना है कि कैसे करना है, ठीक है। तो इसमें से अगर हम थ्री कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, थ्री क्यू स्क्वायर, ठीक है। इसको अंदर करेंगे नाइन क्यू स्क्वायर हो जाएगा, तो थ्री हमने बाहर ले लिया। अब हम लिख सकते हैं कि इसको हम थ्री एम मान लेते हैं और आप ब्रैकेट में लिखेंगे where m equals three q square. तो यहां पर हमने m की वैल्यू थ्री क्यू स्क्वायर लिखा है, तो ठीक है, थ्री इसको हमने m लिख दिया, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगला स्टेप चलेंगे, यहां भी एक स्क्वायर करेंगे, ये क्या था, थ्री क्यू प्लस वन, इसका स्क्वायर। अब इसको कर लें तो nine q square plus one plus six q. अब इसमें भी थ्री कॉमन ले लेंगे तो थ्री बाहर ले लिया, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ थ्री बचेगा, ठीक है, थ्री क्यू स्क्वायर अंदर बचेगा, और इधर से ये सिक्स क्यू में से थ्री बाहर लिए हैं तो यहाँ टू क्यू बचेगा। अब वन से तो कॉमन ले नहीं सकते, वन को बाहर रख लेते हैं, ठीक है। तो अब इसको, इसको हमने m मान लिया, यानी थ्री एम प्लस वन, यहाँ साइड में लिख सकते हैं वेयर m की वैल्यू क्या है, three q square plus two m, ठीक है, इसको लिख देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब तीसरा वाला भी कर लेते हैं, चलो भाई, three q plus two square is equal to क्या हो जाएगा, स्क्वायर करेंगे nine q square plus four plus twelve q, three common ले लेंगे, अब वही आएगा यहाँ पर भी लगभग थ्री क्यू स्क्वायर प्लस इस ट्वेल्व में से अगर हम थ्री लेंगे तो आपका फोर क्यू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से भी थ्री हम कॉमन ले सकते हैं, इसको हम दो हिस्से में नहीं बांट सकते, यानी थ्री प्लस वन लिख सकते हैं ना, तो इस थ्री को हम कॉमन ले लेंगे तो क्या बच जाएगा, यहाँ वन बचेगा और ये वाला वन जो हमने छोड़ दिया था इसको हम यहाँ लिख देंगे। अब इसको भी हम लिख सकते हैं थ्री एम प्लस वन, ये चीज आपको लिखना नहीं, ठीक है, इसको मैं हटा देता हूं। अब यहाँ क्या होगा, m की वैल्यू ये होगी three q square plus four q plus one. इस तरह आपको साइड में लिखना है वेयर, इस तरह करके वैल्यू लिखना है, जैसे मैंने ये वाला पहले वाले में दिखाया था, इस तरह आपको लिखना है, एग्जाम में आएगा तो। तो बस यहाँ लिख देना है, hence we can say that, क्या कह सकते हैं, square of any positive integer is either of the form three m और three m plus one for some integer m. Okay, fifth question देखते हैं, use Euclid division lemma to show that the cube of any positive integer is of the form nine m, nine m plus one, nine m plus eight. तो अब यहाँ क्यूब निकालना है, वही सेम कहानी, वीडियो को पॉज करके आप खुद सॉल्व कर सकते हैं। वहां स्क्वायर निकाला था, यहाँ क्यूब निकालेंगे हम। तो पहली लाइन क्या लिखेंगे, वही लिखेंगे, let a be any positive integer and b is equal to three, ठीक है, मैं स्टेटमेंट पूरा नहीं लिख रहा हूं, आप लिख सकते हैं। तो then by Euclid's algorithm, Euclid's division lemma, जो भी लिखना चाहें आप, लगा दिया हमने। वो क्या है, a is equal to three q हो जाएगा प्लस आर, यही तो है ना, बी को थ्री मान के चले हैं, और यहाँ आर की वैल्यू लिख लेंगे, कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से है भैया, थ्री से कम ही रहेगा। फिर यहाँ से आर की वैल्यू क्या हो सकती है, नीचे आप लिख लीजिएगा, सो आर की वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो वन और टू, इतना हो सकता है, ठीक है। फिर वही लिखेंगे putting value of r, r की वैल्यू पुट करेंगे, क्या आएगा, a is equal to three q आएगा, where sorry for r equals to zero, जब आर जीरो रखेंगे। इसी तरीके से ए की वैल्यू एक बार थ्री क्यू प्लस वन आएगी, वही जो पहले पिछले वाले क्वेश्चन में हमने किया था, जब आर की वैल्यू यहाँ वन रख रहे हैं हम, a is equal to three q plus two, जब आर की वैल्यू टू रख रहे हैं, आप लिख लीजिएगा यहाँ ब्रैकेट लगा के, ठीक है, फॉर, इस तरह से पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करना है आपको। अब हम लिखेंगे cubing both side we get, तो भैया क्यूब कर लेते हैं, ए क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पहले वाले में क्या था, थ्री क्यू था, तो यानी हम कह रहे हैं थ्री क्यू का होल क्यूब करना है हमको, क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब। अब देखो बनाना क्या है, पिछले वाले में बताया था हमने, यहाँ नाइन है ना, यानी नाइन को हमको बाहर निकालना है। अब नाइन अगर हमने कॉमन ले लिया, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो थ्री क्यू क्यूब हो जाएगा। अब हम इसको थ्री क्यू क्यूब को एम मान लेते हैं तो नाइन एम हो जाएगा। यहाँ साइड में लिख लीजिएगा आप, वेयर एम क्या है आपका three Q cube. Okay, second वाला करेंगे क्यूब। अब इसमें सिर्फ सॉल्व करने का है, कुछ समझने का है नहीं। थ्री क्यू प्लस वन इसका होल क्यूब करिए तो वैल्यू आएगी, पहले करेंगे इसका क्यूब हो जाएगा twenty seven Q cube plus ये वन का वन ही हो जाएगा, plus twenty seven Q cube, sorry Q square हो गया ना, ठीक है, क्यू स्क्वायर हो जाएगा प्लस नाइन क्यू। ओके, तो अब भैया नाइन कॉमन ले लो, वही वाला काम, थ्री क्यू क्यूब हो जाएगा प्लस थ्री क्यू स्क्वायर हो जाएगा प्लस क्यू और वन बाहर रह जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं नाइन एम प्लस वन। अगला वाला देख लो, इसको भी हम कर देते हैं cube, three Q plus two इसका होल क्यूब क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब, अब ये टू का क्यूब हो जाएगा हमारा एट प्लस अब यहाँ ये थर्टी सिक्स क्यू हो जाएगा और fifty four Q square. Okay, तो यहाँ से भी नाइन कॉमन ले लेंगे क्योंकि हमको नाइन में ही लिखना है, नाइन में ही बनाना है इसको। तो three Q cube plus six Q square plus four Q bracket बंद प्लस एट, तो इसको हम लिख देंगे नाइन एम प्लस एट, जहां एम की वैल्यू ये है थ्री क्यू क्यूब प्लस ये। इस तरह आपको लिखना है साइड में वेयर। अगर एक लाइन में पूरा ना आए तो अगली लाइन में आप लिख सकते हैं, ऐसा नहीं कि बिल्कुल यहाँ से लिखते चले आए, मैंने तो समझाने के लिए यहाँ लिख दिया है। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, यहाँ पर एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। अब अगली वीडियो के अंदर हम एक्सरसाइज 1.2 के जो रिलेटेड कॉन्सेप्ट होंगे उसको पढ़ेंगे। तो आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो यार लाइक ज़रूर कर दो और अपने दोस्तों में शेयर करो अपने क्लास में। और फेसबुक पेज इसीलिए बनाया है कि फेसबुक पेज भी उसके ज़रिए से भी आप शेयर कर सकते हैं, वो ज़्यादा ईजी होता है। ओके, तो फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए और वहाँ से अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। Thank you.